अक्टर्स दिपिका पादुकून अब एसेट सर्वाइवर्स की करेंगी मदद। अगर हम बॉलिवड इंडस्ट्री की बात करते हैं तो काफी सारे एसे अक्टर्स हैं जो काफी सारे सेंसिटिव मुद्दों पर बात करते वे नजर आए हैं और उनी सेंसिटिव मुद्दों पर उन्होंने मुवीज भी बनाई हैं अगर हम बात करें एसेट अटक की तो हमारे इंडिया में एसेट अटक इतना कॉमन हो चुका है कि आए दिन कोई ना कोई एसेट अटक सर्वाइवर हमारे सामने आता है और उनकी स्टोरी पूरी लाइफ के लिए बहुत जादा यादकार बन जाती है क्योंकि as not a positive but as a negative उनकी लाइफ बहुत जादा खराब हुजाती है और लोग उनको हमेशा याद रखते हैं अगर मैं बात करू मुवी छपाग की तो मुवी छपाग ने लोगों को काफी जादा इंस्पायर किया था और अगर मैं इस true story की बात करू तो it's definitely based on a true story उसमें आपको नज़राई थी अक्टरस दिपिका पादुकोन और जब मुवी के बाद आक्टरस दिपिका पादुकोन होता है लेकिन जब एक acid attack हो जाता है तो उनकी आगे की पूरी life खराब हो जाती है और लोग उने काफी अलग तरीके से treat भी करते हैं लेकिन अब एक्टरस दिपिका पादुकोन सामने आएंगे और उन्होंने कहा है कि वो 10 लाख रुपे उनको donate करेंगे जो कि acid attack survivors हैं लेकि लेकिन अब एक्टरस दिपिका पादुकोन ये कह रहे है कि आज भी वो उनके लिए stand लेंगी और आगे भी वो हमेशा उनके लिए stand लेती हुई नजर आएंगी लेकिन अगर हम बात करें बॉलिवूड के और celebrities की तो हमेशा बॉलिवूड के बड़े celebrities एस्टे ट्रैक के बा बॉलिवूड